और इसको बहुत ही बारीकी से अगर आपने वीडियो को देखा तो ही आप समझ पाएंगे, नहीं तो आपकी समझ में ये बिल्कुल भी आने वाला नहीं है। अच्छे अच्छों की समझ में नहीं आता है। ऐसा आपको यूट्यूब पे कभी नहीं बताया गया होगा जैसा आज आप Aux Return और सेंड को आज समझ जाएंगे। आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है कि मिक्सर के Aux Return और Aux sends को हम कैसे यूज़ करेंगे, आप लोगों को उसको कैसे बांटना है। और Aux Return और सेंड हर मिक्सर में लगभग यही होता है। डिजिटल मिक्सर हो चाहे आपका एनालॉग मिक्सर हो, दोनों mixers में Aux Return और सेंड्स होता है। और सबसे ज़्यादा मेरे छोटे जो लाइव साउंड सेटअप लगाते हैं उनके लिए मैं आज ज़बरदस्त सेटिंग बताऊंगा आप Aux Return और सेंड को कैसे यूज़ करेंगे। अगर आपको Aux Return और सेंड में डी डी थ्री लगाना है या रोलैंड का कोई भी इफेक्ट लगाना है, किसी भी तरह का कोई भी डिले लगाना है, उसको Aux Return और सेंड में कैसे यूज़ करेंगे। और फ्रेंड्स, जो मेरे दोस्त बड़ा स्प्लिटर नहीं ले सकते हैं, थोड़ा महंगा है, उनके लिए मैं छोटा स्प्लिटर आज लेके आया हूँ। इस स्प्लिटर के बारे में और इसकी क्या खूबियाँ हैं वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। आपको बने रहना है वीडियो में, वीडियो फुल वॉच करना है। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है। और फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ मिक्सर पे और दिखाता हूँ आपको इसका यूज़ कहाँ पे कैसे करना है, कैसे सब कुछ होगा। ये रखा है studio master diamond club sixteen point two और लगभग बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स के पास यह मिक्सर है। यह सोलह चैनल का मिक्सर है। एक लुक आपको दिखा देता हूँ। ये मिक्सर है और देख लीजिए आप इसको, इसका फर्स्ट लुक। ये इसके मास्टर फेडर हैं। और फ्रेंड्स, ये छः बटन ये और चार ये सॉकेट। आज पूरा का पूरा टॉपिक इन्हीं के ऊपर है। और जो मेरा फ्रेंड्स इनको समझ जाता है उसको बहुत कुछ इसका पता चल जाता है, अपने साउंड की नॉलेज बहुत ही ज़बरदस्त उसको हो जाती है। तो आपको बहुत ही बारीकी से, बहुत ही प्यार से इसको देखना है। और आज के बाद आपको फिर Aux send और Aux Return इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और फ्रेंड्स, कुछ मेरे फ्रेंड्स इसका यूज़ कर भी लेते हैं तो बहुत सारी दिक्कत उनको यहाँ पे आ जाती है। ये जो स्विच लगे हैं छः, ये छः के छः स्विच, फिर यहाँ पे उनको प्रॉब्लम हो जाती है कि किसको हमें कितना क्या चाहिए, इससे क्या होगा और इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, इन दोनों से क्या होगा, लेफ्ट और राइट से क्या होगा। मगर फ्रेंड्स, मैं अभी आप लोगों को इसका बिल्कुल ही ज़बरदस्त फंडा बताने वाला हूँ। आपको कभी भी सिस्टम को ऑपरेट करते हुए इनका जब यूज़ करेंगे तो बहुत ही बेस्ट तरीके से आपको आउटपुट मिलने वाला है। फ्रेंड्स, बने रहिएगा वीडियो में। शुरू करता हूँ इसकी टिप्स एंड ट्रिक्स। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, मान लीजिए मैंने कोई भी अपना इनपुट, इसमें मैंने चाहे माइक हो, चाहे आपने कोई माइक लिया हो इसमें माइक इन करने के लिए, चाहे आपने कोई इंस्ट्रूमेंट लिया हो, चाहे आपने मान लीजिए यह सिंगर का माइक आपने इसमें इन कर दिया है।
अब देखते रहना दोस्तों, यहीं से ही आपको शुरू हो जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपको वीडियो में बना रहना पड़ेगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ। ऐसा आपको यूट्यूब पे कभी नहीं बताया गया होगा जैसा आज आप ऑक्स रिटर्न और सेंड को आज समझ जाएंगे। दोस्तों ये मान लीजिए आपने माइक इन कर दिया है और आपको इस माइक को अपने ऑक्स सेंड और रिटर्न में यूज करना है। इसको यूज कैसे करना है, आप इसका यूज क्यों करना है? पहली बात तो ये है कि आपको इसको ऑक्स और सेंड रिटर्न और सेंड में ये क्यों यूज करना है, क्योंकि हमें अगर कभी भी अपने मेन माइक सिंगर्स के माइक में कभी भी कोई भी इफ़ेक्ट, चाहे वो इफ़ेक्ट प्रोसेसर हो चाहे वो डायनामिक प्रोसेसर हो, अगर इसमें हमें कभी भी ऐड करना है तो हमेशा आपको ऑक्स सेंड और रिटर्न की ज़रूरत पड़ेगी, चाहे वो डी डी थ्री हो, इनको बोलते हैं इफ़ेक्ट प्रोसेसर, और जो डायनामिक प्रोसेसर होते हैं जैसे हमारा इक्वलाइज़र हो गया, ये सारे डायनामिक प्रोसेसर हैं। मान लीजिए आपको यहाँ से ये इन हो गया है, अभी बिल्कुल बिल्कुल क्लियर आपको हो जाता है। आपको देखते रहना है बहुत ही बिल्कुल बारीकी से। फ्रेंड्स ये आपका सिंगर का माइक इन हो चुका है। आपको इसमें कोई भी प्रोसेसर आउट से आपको इसमें इनबिल्ट करना है। तो सिग्नल कैसे थ्रू होता है, सिग्नल कैसे थ्रू होता है वो अगर आपको समझ में आ गया तो ऑक्स सेंड और रिटर्न और प्लस इसके जो ये वॉल्यूम है आपको बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पता लगने वाला है। और सिग्नल कैसे थ्रू होगा वो मैं अभी आपको बता दूँ। जैसे आपने माइक इन किया, ये सिग्नल यहाँ से इसका लेवल हमने इंक्रीज कर दिया है तो ये हमारे सेंड में चला जाएगा, सेंड में। अब आपको क्या करना है, इसको कैसे यूज करेंगे अभी आपको दिखा देता हूँ। हीट ज़रा मैं निकाल लेता हूँ अपनी। आपको इसको क्या करना है फ्रेंड्स, बिल्कुल ही प्रैक्टिकली आप लोगों को कभी ये चीज़ें देखने को नहीं मिली होंगी जैसा मैं आपको दिखाता हूँ। आप लोगों का बहुत प्यार मुझे मिल रहा है फ्रेंड्स। सात आठ वीडियो में ही पाँच सौ से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं। इसका मतलब यही है कि आप लोगों को मेरे चैनल पे बहुत ही बेस्ट तरीके से नॉलेज मिल रही है और ऐसा ही मेरा प्रयास है फ्रेंड्स। ये तो शुरुआत है, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप लोगों को मेरे चैनल से आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। मान लीजिए आपने यह अपने सिंगर का माइक इसमें इन कर दिया है और आपको इसमें कोई भी इफेक्ट यूज़ करना है या कोई डायनामिक प्रोसेसर जैसे इक्वलाइज़र के साथ आपको इसके माइक को यूज़ करना है और आपको ऑक्स और सेंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है। क्यों पड़ेगी? आपने ये जो इन किया है ये इन होके यहाँ पे आ चुका है, यहाँ से सिग्नल आपने दे दिया है और आपने इसका लेवल रख दिया है यहाँ पे। फ्रेंड्स ये यहाँ पे जीरो डी बी है, आपने इसको फिफ्टी या सिक्सटी या इतना बढ़ा लिया है। यहाँ तक बढ़ाएंगे तो बहुत ही बेस्ट रिजल्ट आपको इसको मिलेगा। जैसे आपने ऑक्स Aux send का आपने यहाँ पे बढ़ाया है, Aux-send जैसे ही आपने बढ़ाया है तो यह ऑक्स वन का सेंड इसमें आ चुका है सिग्नल। आपके सिग्नल में जितनी गेन आपने देनी थी वो दे दी और यह सिग्नल इसमें इनपुट में आ चुका है। अब देखिए दोस्तों, ये माइक अभी आपका अप्लाई नहीं हुआ है क्योंकि आपने इसको ऑक्स वन में सेंड किया है, ऑक्स वन अभी बंद है, इसलिए इसका सारा का सारा सिग्नल अभी बंद है। और फ्रेंड्स जैसे ही आप इस ऑक्स वन को ओपन करेंगे, जैसे ही जितना जितना आप इसको इंक्रीज़ करेंगे उतना ही सिग्नल पहले यहाँ पे आएगा। फिर आपने इसको लेवल को जितना कंट्रोल करना है उतना कंट्रोल किया, यहाँ के बाद सीधे आउटपुट होके सिग्नल यहाँ पे आ चुका है। अब आपको मान लीजिए आपको इसमें कोई क्रॉसओवर लगाना है अपने सिंगर के माइक पे ताकि उसकी आवाज़ बहुत ही बेस्ट है, या फिर आपको इस अपने सिंगर पे कोई इफ़ेक्ट लगाना है। अभी मैं आपको डी डी थ्री से दिखा रहा हूँ। आपने यह इफ़ेक्ट इसमें सेंड से आपने यह जो सिग्नल यहाँ पे इन हुआ है वो सिग्नल ऑक्सिलरी के द्वारा यहाँ पे पहुँच चुका है। और फ्रेंड्स इससे आपने लेवल उठा दिया है कि आपके डिले में कितनी आवाज़ इसकी जाए माइक की। और ये देखिए दोस्तों, ये जो लीड है, ये लीड मैंने लगा दी है कहाँ पे, ये लीड आपको लगा देनी है डी डी थ्री के। अभी मैं इसको इधर रख लेता हूँ क्योंकि फिर आपको दिक्कत होगी समझने में। ये लीड जो है वहाँ से जो मैंने ली है, Aux-send से जो मैंने ली है, वो लीड मैंने डी डी थ्री में इन कर दी है। ये देखिए, ये डी डी थ्री में इन हो चुकी है। अब जैसे ही आपने डी डी थ्री में इन कर दिया है, अभी आपका सेंड का सिग्नल का जो बसेस है, सिग्नल जो आपकी सेंड की जो बसेस है उसका यह है इनपुट का रूट पूरा हुआ है। ये यहाँ पे आपने इनपुट कर लिया है, गेन यहाँ पे दे लिया है और इसको इतना जितना सेलेक्ट करना था कर लिया है। और उसके बाद आप लोगों ने यह है यहाँ पे ऑक्सिलरी से इसका आउटपुट सेलेक्ट कर लिया है कि यह कितना जाए। और उसके बाद यह बस बार से बसेस से यहाँ पे आ चुका है और यहाँ से आपने लेवल सेलेक्ट कर लिया है। और फिर यार तो फिर फ्रेंड्स ये आ जाता है लेफ़्ट और राइट। फिर इसको भी बहुत बड़ा फंडा है, मैं आपको बता देता हूँ इसकी ट्रिक, इसको यूज़ करने की ट्रिक। मान लीजिए यह पैनिंग स्विच है लेफ़्ट और right, aux send aux one का जो आपने सेंड सेलेक्ट किया है वो आपको कितना जाए, क्या है में लेफ़्ट और राइट में। ये जो आपके लेफ़्ट और राइट है, मान लीजिए आपने लेफ़्ट में पंडाल में आउटपुट दिया है और राइट में आपका पूरा स्टेज पे आउटपुट है, और आप चाहते हैं कि पंडाल में तो आपके सिंगर की आवाज़ जो ये माइक लगाया है इंस्ट्रूमेंट के साथ बनी रहे और स्टेज पे आपके इंस्ट्रूमेंट से ऊपर इसकी आवाज़ बनी रहे, तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है कि इसको राइट में आपको ज़्यादा सेलेक्ट कर देना है। राइट में ज़्यादा सेलेक्ट कर देंगे तो आपके जो स्टेज है उस पर सिंगर की आवाज़ हमेशा आपके इंस्ट्रूमेंट से ऊपर बनी रहेगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। अब फ्रेंड्स चलिए मैं आ जाता हूँ इस पर।
यहाँ से आप आ चुके हैं ये लीड लेकर के Aux-send से, Aux-send से हमने अपने इफेक्ट प्रोसेसर में इसको लगा दिया है इनपुट में। और इसको फिर कैसे अप्लाई करना है अभी मैं आपको दूसरी लीड लगा देता हूँ। फ्रेंड्स वीडियो में बने रहना है। मेरे चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लो ज़रूर। आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो और ट्रिक्स उस पर मेरे चैनल पे मिलती रहती हैं। अब दोस्तों मैंने यह लीड ले ली है और इसको मैंने Aux-Return में लगा दिया है। अब इससे कैसे होगा अप्लाई, कैसे होगा ये पूरे मिक्सर पे ये कैसे अप्लाई करेगा। अब देखिए ये फिर मैंने ये लीड जो मैंने लगाई है, ये लीड ये पूरी की पूरी लीड ये रही दोस्तों, और ये मैंने अपने डी डी थ्री के आउट में इन कर दी है। ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें इन, एक मिनट, ये डी डी थ्री में इन कर देता हूँ। ये देखिए ये इसमें इन हो चुकी है। और फ्रेंड्स अभी यह एक रूट बन चुका है, पूरा एक रूट बन चुका है। ये आपको मैं पूरा एक बार दिखा देता हूँ रूट कैसे बना है। आप इस रूट को पूरा परफेक्ट अपने दिमाग में बिठा लीजिए। और फ्रेंड्स ये जो प्रैक्टिकल मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस प्रैक्टिकल को अपनी दुकान पे कीजिए, अपने गोदाम में कीजिए, फिर आप इसको फील्ड में अप्लाई कीजिए। कहीं आप फील्ड में ट्राई करने लगे हों और आपको प्रॉब्लम हो तो आपको दिक्कत होगी। फ्रेंड्स ये रूट कैसे क्लियर हुआ है अभी समझ लीजिए। ये आपका सिंगर का माइक इन हो चुका है। आपने जितनी गेन चाहिए सब कुछ जो भी आपने सेलेक्ट करना था सेलेक्ट कर लिया है। ऑक्स वन से अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, ऑक्स वन से सिग्नल दे दिया है। ऑक्स वन से सिग्नल देने के बाद आपका फीडर पीछे पड़ा रहे नीचे पड़ा रहे उससे कोई मतलब नहीं है, आपके ऑक्स वन में वॉल्यूम चला जाएगा। भले ही आपने इसका फीडर जीरो डी बी कर रखा है तो भी आपका सिग्नल यहाँ पे आ जाएगा। और आपके Aux-send में सिग्नल कितना जाए, इसमें डी डी थ्री में सिग्नल कितना जाए वो यहाँ से आपने लेवल सेलेक्ट कर लिया है। और फ्रेंड्स ये जो आपने फिर राइट में आपने सेलेक्ट कर लिया है कि राइट में हमारा स्टेज में सिंगर की आवाज़ ज़्यादा बनी रहे। और फ्रेंड्स फिर ये जो हमने लगा दिया है Aux-Return, Aux-Return लगाया है हमने डिले से आउटपुट लेकर के ऑक्स के रिटर्न में लगा दिया है। और रिटर्न का कितना लेवल आपको चाहिए, रिटर्न का भी वॉल्यूम फिर यहाँ पे है, ये कितना आपको चाहिए लगभग यहाँ पे आप इसको रखना। और फ्रेंड्स जब आपने इसको ऐसे सेलेक्ट कर दिया, अब आपकी मर्जी है पूरे मिक्सर के ऑक्स वन में यह पूरा का पूरा इफेक्ट अप्लाई हो चुका है। ये पूरा इफेक्ट जो डी डी थ्री का इफेक्ट है ये पूरे मिक्सर के ऑक्स वन में आपके पास अप्लाई हो चुका है। अब आपकी मर्जी है, आपने इसमें कोरस का माइक दे दिया है, ये आपने कोरस का माइक लगाया, फिर ये आपने कोरस का माइक लगाया, और आप चाहते हैं कि इन कोरस को जो आपने इफ़ेक्ट दिया है। फ्रेंड्स इसमें एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको, ये जो सिंगर का मेन माइक है इसमें आपने इफ़ेक्ट ज़्यादा दे दिया है और आपको कोरस को थोड़ा इफ़ेक्ट चाहिए तो आप हल्का इफ़ेक्ट दे दीजिएगा, आपको हल्का इफ़ेक्ट चला जाएगा। कोरस की हमेशा आवाज़ नीचे रहेगी, आप आवाज़ इसकी कम कीजिएगा और इसको ज़्यादा कीजिएगा। फ्रेंड्स ये ऑक्स सेंड हुआ और रिटर्न हुआ, ये अभी आप पूरा समझ चुके हैं। इसके साथ साथ इसका यह जो फंडा है, यह फंडा भी आप बिल्कुल पूरी तरह से समझ चुके हैं दोस्तों। और एक चीज़ मैंने इसमें आपको बोली थी कि मैं आपको छोटा स्प्लिटर दिखाऊंगा। फ्रेंड्स मान लीजिए आपने आउटपुट ले लिया है, यहाँ से आपने अब आउटपुट ले लिया है अपने मिक्सर के लिए, अपने एम्पलीफायर के लिए, यहाँ से आपने आउटपुट ले लिया है लेफ़्ट और राइट। और फ्रेंड्स ये जो आप यहाँ से एक दूसरे एम्पलीफायर में कपलिंग करते चले जाते हैं, उससे आपके साउंड में एक हमिंग बन जाती है, और आपके साउंड में हमिंग ना बने उससे क्या बचने के लिए यह है एक, ये है एम जे फाइव और इसको बोलते हैं मल्टीपल जैक। फ्रेंड्स ये जो आपने आउटपुट लिया है अपने अपने एम्पलीफायरों के लिए, इसको आप इसमें इन कर दीजिए। यहाँ पे यहाँ पे जैसे आप इन करेंगे तो आपको इसके चार आउटपुट होके मिल जाएंगे। यह बहुत ही छोटा है और बहुत ही सस्ता है फ्रेंड्स। यह एक स्प्लिटर की तरह काम करेगा। आप अपना एक एम्पलीफायर, दो, तीन, चार एम्पलीफायर इसमें कनेक्ट कर लीजिए। आपके एम्पलीफायरों में जो आप कपलिंग करते हैं उसके बाद जो हमिंग पैदा हो जाती है उस हमिंग से आप बच जाएंगे। फ्रेंड्स मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और आपका कोई फ्रेंड्स है जिसको ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम हो सकती हैं, आप उनको वीडियो को शेयर करें। फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।